ठीक है जी, तो सबसे पहली बात यह है कि आपके पास कुछ इस तरीके से LinkedIn की प्रोफाइल है। ऑब्वियसली आपने जॉब पे क्लिक करना है, यहाँ पे ये चीज़ें बेसिक हैं, आपको पहले भी पता है। जॉब पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपने अपना स्किल लिखनी है। मैं यहाँ पे लिखता होता हूँ डेटा एनालिस्ट या डेटा साइंटिस्ट। पहले डेटा एनालिस्ट लिखते हैं क्योंकि मैं जर्मनी में इस वक्त मेरे पास जर्मनी आएगा and you can see there are many jobs. मैं बेसिकली आपको ये कहूँगा कि जर्मनी के बजाय इसको यूरोप में रखें स्टार्ट में, अगर आपने बड़ी जॉब मार्केट देखनी है यूरोप, तो ये आ गया हमारे पास। ठीक है, पहला काम ये हो गया। और मेरे क्लोज क्लोज जितनी जगह हैं वहाँ पे लोग ज़्यादा आएंगे और मैं जिस यूनिवर्सिटी में उस वक्त उस यूनिवर्सिटी से रिलेटेड अगर कोई एल्यूमिनाई है वो भी यहाँ पे शो होता है। ठीक है, जैसे वो लोग वहाँ पे शो होते हैं you can see कि आपके पास डिफरेंट किस्म की जॉब्स यहाँ पे शो हो रही हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं ये वाली एक लेता हूँ, पीएससी बायोटेक कॉर्पोरेशन, ये डबलिन के अंदर आयरलैंड के अंदर है और क्योंकि आयरलैंड भी यूरोपियन करेंसी वगैरह को लेके चलता है तो आपको पता है कि मैं इस पर क्लिक करता हूँ and then you will see कि आपके पास कौन कौन सी चीज़ें रिक्वायर्ड हैं। अब डेटा साइंटिस्ट सिर्फ डेटा एनालिस्ट जो है वो एक फील्ड का नहीं है, डोमेन स्पेसिफिक भी है कि कुछ कारों से रिलेटेड काम करते हैं, कुछ करते हैं एग्रीकल्चर से रिलेटेड, कुछ करते हैं सिस्टमेटिक इंजीनियरिंग से रिलेटेड, कुछ करते हैं मटेरियल साइंस से रिलेटेड, कुछ करते हैं आपकी स्टॉक मार्केट बिजनेस एनालिस्ट से रिलेटेड। तो आपने उन चीज़ों पे जाना है। फिर आपके पास डेट पोस्टेड यहीं पे रहने देते हैं, इंटर्नशिप लेवल कोई भी रखना है वो आप रख सकते हैं, सॉरी एक्सपीरियंस लेवल। तो मैं एंट्री लेवल और एसोसिएट लेवल इन पे क्लिक कर देता हूँ स्टार्ट स्टार्ट में। इंटर्नशिप हमने क्या ही करनी, तो ये हो गया। जॉब टाइप अगर आप remote full time part time करना चाहते हैं वो यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे, ऑन साइट रिमोट हाइब्रिड, तो मैं रिमोट सेलेक्ट कर लेता हूँ जिसके चांसेस हमारे पास ज़्यादा हैं। ठीक है, और बाकी भी और फिल्टर्स काफ़ी हैं। For now if you see हमारे पास यहाँ पे फ़ौरन से काम जो है वो कम हो गया। डेटा एनालिस्ट, ये एक कंपनी है पैरो पी टी वाई एक्स, हंगरी की कंपनी है, रिमोट इनको लोग चाहिए। और आप चेक करें कि यहाँ पे बाकायदा एमिली गोल्डन का नाम भी आ रहा है। So that's another thing to know. अब जैसे मैं इस जगह पे गया हूँ ना, तो अबाउट the job मेरे पास सारे के सारा जो है वो यहाँ पे आ गया कि आइडियल कैंडिडेट होना चाहिए, must be living in Hungary, remote job है लेकिन हंगरी में रहता हो। ठीक है, तो इस तरह की आपके पास सारी रिक्वायरमेंट आना स्टार्ट हो जाती है। तो आपने काम ये करना है, सबसे पहले तो वो वाली जॉब ढूंढनी है जो आपको यहाँ पे वीज़ा भी दे दे। फॉर एग्जांपल जर्मनी में अक्सर जॉब होती है कि पाकिस्तान में रह के अप्लाई करें और वो आपको वीज़ा भी दें, पहली चीज़ ये। सेकंड चीज़ ये कि अगर आप पाकिस्तान में हैं और पाकिस्तान में चाहिए तो सिंपली यहाँ पे पाकिस्तानी लिख दें। पाकिस्तान के अंदर भी चार सौ अठावन आपको जॉब चाहिए। मशीन लर्निंग इंजीनियरिंग की पहले पड़ी है, क्लियर एम एल। होता ये है कि पाकिस्तान के अंदर ना काफ़ी कंपनीज ऐसी हैं जो रिमोटली पाकिस्तान के अंदर एम्प्लॉयमेंट दे रही हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, आप चेक करें मेरे पास उन्नीस घंटे पहले ये जॉब आई है। ठीक है, और ओवर टू हंड्रेड एप्लीकेंट्स ने ऑलरेडी अप्लाई कर दिया हुआ है। तो ये डेटा आपके पास आ रहा होता है, दो सौ लोगों ने अप्लाई कर दिया यहाँ पे ऑलरेडी।
ठीक है। अब इसके बाद आगे चलें, चेक करें जी आपके पास कौन-कौन सी चीज़ चाहिए, आप चेक कर लें। यहाँ पे open source end to end model development चाहिए आपके पास, एनएलपी चाहिए, कंप्यूटर विजन चाहिए, डेवऑप्स चाहिए। क्योंकि पाकिस्तान के अंदर डेटा एनालिस्ट सिर्फ कंप्यूटर साइंटिस्ट वाला जो है वो ज़्यादातर गिने जाते हैं, हमारे जैसे बंदे जो स्विच किए करके फील्ड को आए होते हैं उनको कम गिना जाता है। So we need to find something जो हमारे काम से रिलेटेड हो। जैसे यहाँ पे अब अगर आप गौर करें, तीन साल का एक्सपीरियंस, एसक्यूएल में एफिशिएंसी आपकी हो, यहाँ पे पावर बी आई टूल्स हैं, डैशबोर्ड बनाने आते हों। ऑब्वियसली पावर बी आई को सीखना कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है, we will learn that. English communication skill हो, गूगल क्लाउड चलाने आता हो, गिट हो, writing automation script with Python, ETL tools will be a plus. तो यहाँ पे आप फिट होते हैं क्योंकि पावर बी आई आपको सीखना आ जाएगा इजीली। फिट होते हैं, आपने क्या करना है, ये वाली जॉब है आपके पास, तो ये एक्सटेंशन है मेरे पास ऑलरेडी, ठीक है। यहाँ पे ये, अ, जो हार्पा डॉट ए आई की एक्सटेंशन है ये मैंने की हुई है। मैं यहाँ पे इसको समरी करता हूँ इसकी, लेट्स सी मेरे पास कौन सी यहाँ पे समरी आती है। ये यूएस बेस्ड कंपनी है, उसने मुझे सारा बता दिया कि कौन कौन सी कंपनी है और वो किस किस लोगों को ढूंढ रहे हैं, प्रोफिशिएंसी किसकी क्या होनी चाहिए, हर एक चीज़ यहाँ पे मुझे बता दी है उसने, एक्सपीरियंस कितना चाहिए, सब कुछ। अगर मैं इसको बोलूँ कि I want to prepare for an interview for this job, can you help me, तो आप इस तरीके से इसके साथ बात करना स्टार्ट कर दें। तो उसने फ़ौरन आपको बता देना कि ठीक है मैं तुमको हेल्प करती हूँ या करता हूँ जो भी है ये मॉडल। आपसे इसने क्वेश्चन पूछना स्टार्ट कर देने, या आपको पहले बताएगा कि अच्छा ये ये चीज़ें आपके पास हैं या नहीं। तो अगर आपके पास हैं तो आगे प्रोसीड करना, वरना फ़ायदा कोई नहीं, ठीक है। लेकिन अक्सर औकात ये एक्सपीरियंस वाली चीज़ जो है ना ये मैटर नहीं करती अक्सर औकात, क्योंकि कंपनी सिर्फ मुंह उठा के कहते थे तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, वो बंदा कहीं से भी शो करवा सकता है। अगर आप करेंटली कहीं पे जॉब कर रहे हैं, यू कैन से दैट कि मैं ऑलरेडी यहाँ पे डेटा एनालिस्ट के तौर पे काम कर रहा हूँ। नहीं है तो आप एग्जैक्टली फिर भी अप्लाई जरूर करें क्योंकि फ्री होता है। फिर ये सारी चीज़ें हैं, additional company information, so on and so forth, सारा कुछ आ गया। ओके, अब आप इससे कहेंगे कि क्वेश्चन पूछें, उसने लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस आपको बता देनी है based on the job description, ठीक है। लेकिन ये गलत तरीका है, स्टार्ट में ही आपने इंटरव्यू की तैयारी नहीं करनी होती, उससे पहले एप्लीकेशन देनी होती, सीवी बनानी होती है। सीवी के बाद आपकी लिंक्डइन के प्रोफाइल से डायरेक्टली अप्लाई के बटन पे आप क्लिक करें तो आपकी इन्फॉर्मेशन उनके पास भी जाती है। So first you have to prepare your profile, cover letter बनाएं और बाकी चीज़ें अपनी तैयार रखें। लेकिन इंटरव्यू क्वेश्चन के लिए ये आपके पास क्वेश्चन है, can you tell us about your experience as a data analyst, sorry, and how do you approach analyzing and defining matrices that tie back to the business performance and initiative? So there are many, many things out there. आप इससे पूछते हैं।
Please also give me answers to these questions. मैंने क्वेश्चन मार्क एम ही लगा दिए। Now it will try to help me to actually answer these questions. Let's see वो क्या करती है या क्या करता है, जो भी है, ही है, शी है, मॉडल है। एंड एट द एंड हमारे पास इसके आंसर्स आना स्टार्ट हो जाएंगे। Usually it takes time, usually ये आंसर नहीं देंगे। Sometimes you have to copy these questions, chatGPT पे डाल दें सिंगल बाय सिंगल करके। अपनी प्रोफाइल के बारे में ज़रूर बताएं, इसको ये बताएं कि मेरी ये डिग्री है, मैंने इतनी देर से डेटा एनालिसिस किया, मेरी ये ये स्किल्स हैं, मुझे ईडीए आता है, मुझे पाइथन आता है, अ, मैंने एसक्यूएल पे काम किया, मुझे फलां स्किल आती है, एक्सेल आता है, मुझे डैशबोर्ड बनाने आता है, फलां चीज़ आती है, नहीं आती है। तो अपने बारे में आपने इन्फॉर्मेशन देनी है, ठीक है। ये आपको आंसर देना स्टार्ट कर देगा यहाँ से। तो आप कम से कम इसके थ्रू अपने आप को तैयार तैयार कर सकते हैं, वो ब्लैंक हेड नहीं जाएंगे आप, और आप एग्जाम्पल के साथ क्वेश्चंस के आंसर आपको आ रहे हैं। बिलीव मी, जो आजकल हायरिंग मैनेजर्स है ना, हायरिंग मैनेजर्स जो है ना आजकल, वो बेसिकली क्वेश्चंस भी ऐसे ही ढूंढ रहे हैं। और ये मैं आपको अपने अपने करंट एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, खासतौर पे जो एचआरस वगैरह होते हैं, ठीक है। और there are many other tools जिसके ऊपर सीवी ऑटोमेटिकली आपकी बन जाती है। I will prefer to go with Canva. Canva से कमाल की सीवी के टेम्पलेट्स पड़े, उन्होंने ये भी बताया कि सीवी कौन कौन सी उसमें ऐड इन्फॉर्मेशन करनी है। और यहाँ पे आप, आप इससे पूछेंगे how can I make my CV attractive for this job, here is my profile link. मैं यहाँ से LinkedIn की प्रोफाइल का लिंक भी इसे दे देता हूँ, जस्ट मिनट, क्योंकि मेरी प्रोफाइल टोटली डिफरेंट किस्म की है। So I will just copy and पता नहीं इसको एनालाइज करता है या नहीं करता, but it will define somehow कि कौन कौन सी चीज़ें आपने कहाँ कहाँ पे लिखनी है, कैसे कैसे हाईलाइट करना है। तो आप इस तरीके से इसमें सीवी अपनी बना सकते हैं। और बाकायदा अगर आपकी सीवी बन जाती है तो अपने सीनियर से रिव्यू ज़रूर करवाएं, मुझे भेज दें, मुझे भेज दें, I can review that and I can give you information कि आप किस तरीके से उसे इंप्रूव कर सकते हैं। And at the end gives you a nice overview कि किस तरीके से आपने फाइनली सीवी को रखना है। uh, एक टूल है यूरोपास सीवी का, ये यूरोपियन जो एकेडमिशियंस है ना उनके लिए ज़रूरी है, ठीक है, यूरोपास सीवी बनाना, ख़ासतौर पे जो यूरोप के अंदर आना चाहते हैं। लेकिन इस टूल का एक और फ़ायदा ये है कि ये आपको हेल्प करता है to create your cover letter as well. तो आप यहाँ से यूरोपास सीवी के अंदर लॉगिन होने के बाद अपना कवर लेटर भी यहीं से बना सकते हैं, तो जॉब का कवर लेटर भी यहाँ से बन सकता है। और अदरवाइज आप अपनी सारी इंफॉर्मेशन इसे दें और इसको बोलें कि Make a cover letter for me, लेकिन उसके अंदर ह्यूमन टच जरूर डालें, एआई वाला ना रखें। एआई का दूर से पता चल जाता है, तारीफें, पॉजिटिविटी, यही कुछ होता है, नेगेटिव कुछ नहीं होता। एआई ये डिफाइन नहीं करती कि आपने किस तरीके से डेटा साइंस सीखी है या आपको कौन सी मजबूरी थी। So you need to define that one as well, ठीक है। अब अक्सर औकात कंपनीज भी आपको पूछती हैं कि ये ये इन्फॉर्मेशन चाहिए। अगर मैं यहाँ पे लिखूं what documents do I need to apply for this job, आपने सिर्फ ये लिखना है, ऑन प्रोबेबिलिटी है, ये आपको बताएंगे कि कौन कौन सी चीज़ें चाहिए आपको। ले जनाब, उन्होंने ये भी बताया कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट रिकमेंडेड है, कौन कौन से उन्होंने मांगे हैं और कौन कौन से आपको देने चाहिए। So these are all things to prepare for a job. लेकिन ज़ाहिर बात है अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं भी है तो आपको पता होना चाहिए कि आपकी सीवी चमकती हो। अब मैं आपको एक बात बताऊं, अगर आपने पोर्टफोलियो बनाया हुआ है अपना तो सीवी के अंदर उसका लिंक ज़रूर डालें कि ये मेरे प्रोजेक्ट यहाँ पे पड़े हैं, और उनको एज अ पोर्टफोलियो एक एक प्रोजेक्ट को डिफाइन करके उसकी डेडलाइन और डेटा की डिमेंशन और मेजर आउटपुट वो ज़रूर लिखें, then it will be helpful for you. ठीक हो गया जी, मैं इसको यहाँ पे रोकता हूँ।